नमस्ते गुरुजी, जय गुरुजी महाराज, जय गुरुजी संगत जी। Shukrana Guruji Maharaj Da multilingual सेवादार टीम की तरफ से आप सबका हार्दिक स्वागत है। आज मैं एक अनाउंसमेंट करना चाहता हूं कि परसों शनिवार है, शनिवार से 9:45 ऑनवर्ड्स आरती कपूर आंटी जी अपनी पुस्तक तू ही तू की रीडिंग खुद करने जा रही हैं। तो आने वाले 2-3 महीनों में every Saturday Aarti Kapoor aunty ji की संगत शेयरिंग होगी। She will be reading her book herself from 9:45 onward from multilingual platform. जय गुरु जी। आज हमारे बीच में रेनू पुष्करना फैमिली है जो कि संगत के लिए आई हैं। आप सबका बहुत बहुत स्वागत है आंटी गुरु परिवार की ओर से। Over to you Akash Sethi uncle ji. जय गुरु जी।
जय गुरु जी। आ, ये हर दफे आ, वासन अंकल एक और अच्छी खबर दे जाते हैं कि कैसे और ज्यादा से ज्यादा संगत, पुरानी संगत, नई संगत गुरु जी से जुड़ती जा रही है। और ये महिमा कहने का जो पूरा सिलसिला है, और महिमा यहाँ तो Multilingual होती जा रही है, कितनी कितनी भाषाओं में आ, उसका रूपांतरण हो रहा है। और वो रूपांतरण होने से ये है कि कई लोग जो जिन भाषाओं में पहले छपी थी, उपलब्ध थी, वो नहीं पढ़ पाते थे, वो भी अब पढ़ने के लिए आतुर होंगे और they would be capable of reading it in their own language. और ऊपर से फिर जो संगत रचना कर रही है नई से नई और प्रस्तुत कर रही है, उसको भी एक माध्यम ये प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कर रहा है। तो कमिंग बैक टू महिमा कहना, और महिमा कहने का तो तरीका वही है जैसे हम हनुमान चालीसा पढ़ते हैं, तुम उपकार सूर्य वही कीना, राम मिलाए राजपद दीना। लेकिन गुरु जी की महिमा कहने का अभी तक तो ये है कि जिस पे उपकार हुआ है वो लोग अभी इस संसार में हैं और अपने ऊपर हुई कृपा, अपने ऊपर हुई मेहर का प्रसार कर रहे हैं। तो उसी सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए आज पुष्करना परिवार इस सिलसिले का हिस्सा बन रहा है। और जैसे गुरुजी का कहना था कि सत्संग सुनने वाले का भी भला और करने वाले का तो बहुत ही भला, तो आह्वान करता हूँ पुष्करना परिवार का, कृपया अपना सत्संग शुरू करें।
मेरी आवाज आ रही है? जय गुरु जी महाराज।
हेलो अंकल, आवाज आ रही मेरी?
हाँ जी, आपकी आवाज आ रही है जी।
ओके, जय गुरु जी महाराज। गुरु जी को कोटि कोटि प्रणाम, संगत को प्रणाम।
जय गुरु जी।
हमारी जर्नी गुरु जी के साथ बहुत अच्छी रही। गुरु जी का मिलना ही इस कलयुग में हमारा बहुत बड़ा कल्याण है कि हमने कलयुग में भगवान को पाया। तब ठीक है, हमने जब हमें नहीं पता था ये भगवान है, भगवान ने माना, लेकिन जो उन्होंने सिखाया, जो हमें उन्होंने समझाया, ये समझाया कि हमें भगवान से प्यार करना है, भगवान से डरना नहीं है। हम भगवान को पहले भी मानते थे और लेकिन एक प्यार से नहीं मानते थे, हम डर से मानते थे कि अगर ये नहीं किया तो ये हो जाएगा, ये नहीं किया तो वो हो जाएगा, फास्ट कर ले, ये कर ले, वो कर ले। लेकिन इन सब भ्रमों से, सब वहमों से गुरुजी ने निकाला हमें और ये सिखाया कि गुरु अपने रब से प्यार करो, बस प्यार ही सब कुछ है। संगत से प्यार करो, रब से प्यार करो। तो जब हम पहली बार गुरुजी के पास गए तो जो अंकल हमें लेके गए थे, उन्होंने जब फर्स्ट दर्शन किए गुरुजी के, तो वो मन में यही होता कि गुरु मीन्स कि वो संत महात्मा, दाढ़ी बड़ी हुई, वो जो उनकी वेशभूषा होती है वही दिमाग में बैठी होती है। लेकिन जैसे ही गुरुजी के दर्शन किए, तब गुरुजी अभी सिंहासन पे नहीं थे, साइड टेबल पे बैठे हुए थे। तो वो देखते जैसे मंत्रमुग्ध हो जाता बंदा ना, ये ओरा उनका, उनका फेस शाइनिंग, ऐसा लगता था लाइट लाइट ही है ये मतलब। और ऐसा चुन, आंखें आपकी ना चुंदिया से जाती थी। तो उन्होंने इंट्रोडक्शन करवाई मेरी, तो गुरुजी ने आगे मुझे हाथ जोड़े, तो मुझे हमने चरण स्पर्श किया तो गुरुजी ने आगे से हाथ जोड़े, तो एकदम से ये हुआ कि ये मतलब कि इतने बड़े महापुरुष हैं तो ये हमें आगे से, हम हैं क्या, ये हमें भी पहले ही गुरुजी ने ये बता दिया कि नम्रता क्या होती है। तो उन्होंने पहले हाथ जोड़ के वो बैठो कहते हैं, तो हम बैठ गए। तो फिर वो वहाँ सत्संग जो भी अटेंड किया, जो भी सुना, तो इतना समझ नहीं थी हमें, ये भी नहीं पता था, था कि गुरुजी उठ के यहाँ से जाएंगे, चोला बदल के आएंगे, फिर आके गद्दी पे विराजमान होंगे। तो जैसे हमने अ, पहले गुरुजी उठ के जाने लगे तो स, अंदर चले गए। उसके बाद जब बाहर आए तो एकदम से सारी संगत, और गुरुजी चलते ऐसे तेज थे ना, पता ही नहीं चलता था कैसे निकल गए बीच में से। तो अपने कमरे से, रूम से निकले गुरुजी और संगत खड़ी हो गई, हमें यही नहीं पता था खड़े होना है। एकदम से हम खड़े हुए, तब तक गुरुजी, जब तक हम खड़े हो रहे थे गुरुजी अपने सिंहासन पे विराजमान हो गए। और हम संगत बैठ के ही हम खड़े थे, तो जब हम ख- सिर्फ ही खड़े थे, तो फटाफट वो शर्म सी थोड़ी महसूस हुई कि हम क्या कर रहे हैं। चलो एनीवे, गुरुजी को तो पता था कि इनको कुछ पता नहीं है।
ऐसे हमारी जर्नी शुरू हो गई। मेरे अंकल चाय नहीं पीते थे और घर से ये बोल के गए थे कि मैं ना वहाँ जाऊंगा लेकिन मैं चाय प्रसाद नहीं लूंगा, मुझे को चाय, मैं नहीं चाय पीता। तो उस दिन हम ऐसे बैठे थे तो सिंगला अंकल चाय प्रसाद बांट रहे थे, तो मुझे बच्चों को, हम तीनों को चाय प्रसाद मिला और अंकल को वो मिस कर गए। और सिंगला जो पुरानी संगत है उनको पता है कि सिंगला अंकल के हाथ से कभी भी आंखों से कोई बंदा ऐसा छूटता नहीं है कि जिसको प्रसाद ना मिला हो। तो हमें बड़ी वो घर आके हमें ही कहने लगे, मैं कहा देखो आप कह के गए थे ना कि मैं चाय नहीं पीऊं- पीऊंगा, तो गुरुजी ने आपको ऑफर ही नहीं करने दी चाय। फिर दिल में आया कि अंकल के कि एक बार मैं फिर हम जाने में बहुत देर लगाई क्योंकि कब से हमें गुरुजी बुला रहे थे, हम यही सोचते थे भी ठीक है भगवान को हम मानते हैं, घर बैठे मानो, वहां जाना जरूरी नहीं है किसी के पास। लेकिन वो जब बुलावा गुरुजी का स्ट्रोंग होता तो कोई रह नहीं सकता। नेक्स्ट टाइम गए तो फिर भी ऐसा हुआ कि चाय प्रसाद हम सबको मिला, अंकल को फिर नहीं मिला। तो अंकल कहते चलो यहाँ अच्छा तो लगता था गुरुजी को देख के, कहते चलो यहाँ आने में अब कोई वो नहीं है, मुझे तो चाय प्रसाद मिल ही नहीं रहा, लंगर प्रसाद लेते और घर आ जाते हैं। तब इतना वो नहीं था, किसी संगत को ना जानता था कोई, ना कुछ, ना किसी के पास किसी का नंबर होता था कि जो आपको कुछ बता सके कोई। तो ऐसे चार छह बार हुआ। तो एक बार अ, हम गए तो बहुत कम संगत बैठी हुई थी, तो गुरुजी ने अंकल को ऐसे बुलाया इशारे से, और अंकल गए नहीं। थोड़ा वो हो जाता ना कि पता नहीं मुझे बुला रहे हैं कि हम तो अभी आए हैं, पीछे किसी को बुला रहे हैं। इतने में सिंगला अंकल चाय प्रसाद लेके आ गए, तो उन्होंने अंकल को चाय प्रसाद आगे किए ट्रे, तो अंकल ने हाथ जोड़ दिए और गुरुजी अंकल को देख रहे हैं और सिंगला अंकल इतनी जोर से अंकल को बोले, कहते अगर ਇੱਥੇ चाय प्रसाद नहीं लेना तो कल्याण में करवाएगा। बड़े गुस्से में बोले अंकल, और कभी अंकल ऐसे गुस्से में बोलते नहीं है सिंगला अंकल। तो अंकल कहते मेरे को एकदम से जैसे होता कोई उम, उम, आपका अंदर मैजिक चल गया हो, फटाफट चाय प्रसाद उठाई, कहते मैं पीने लग गया। तब से फिर गुरु महाराज ने इनको अपने वो चाय प्रसाद पिला के वो कल्याण ही करते हैं, पता नहीं क्या करते हैं क्या नहीं, उनको पता है, हम उनका बारे में नहीं बता सकते किसी को। तो हमारी ऐसे जर्नी गुरु जी के साथ शुरू हो गई। तो हमारा हर वीक के बाद हम संडे के संडे जाते थे। जैसे जैसे जाने लगे वैसे वैसे हम जुड़ने लगे और अच्छा लगने लग गया बहुत वहां जाकर, वहां का माहौल, पिन ड्रॉप साइलेंस, शब्द चल रहे हैं, एक शांति ऐसी मिलती थी कि जब कहीं भी नहीं मिलती थी। और ह- जब हम गुरु जी के पास से आते थे तो आके ये होता था कि ऐसा दुनिया में कोई भी नहीं है, मतलब ऐसा मन में फीलिंग आती थी कि ऐसा दुनिया में कोई भी नहीं है, कहीं भी चले जाओ ऐसी शांति, किसी मंदिर में चले जाओ, कहीं चले जाओ तो वो महसूस नहीं होती आपको जो गुरु जी के चरणों में आके महसूस होती है।
फिर धीरे धीरे हमें पता चल गया कि हमारा हमारा ऐसे हाल हो गया था कि हम मंदिर ही मंदिर, मंदिर ही मंदिर, मंडे तो जाना ही जाना। मंदिर गुरु महाराज ने अंकल की मंत्र जाप की सेवा लगवाई थी। मंत्र जाप भी आपको पता ही हुआ कि भाटिया आंटी ऐसे हम बस आप बैठे हुए थे मंदिर मंडे को, तो आंटी ने बोला कि हम गुरुजी के लिए क्या करते हैं, आते हैं यहाँ पर, अगर हम सब सेवा करते हैं, लंगर प्रसाद की करते हैं, सफाइयों की करते हैं, लेकिन हम अपने लिए करते हैं, वो गुरु के लिए तो हम कुछ नहीं कर रहे। तो हमें ना पाठ करना चाहिए गुरु जी के लिए और कलेक्टिव करना चाहिए। तो हमने उस दिन आंटी इकट्ठे हो गए, कहते चलो नेक्स्ट टाइम से हमने शुरू करेंगे। नेक्स्ट टाइम वो सारे करें, आप आंटी एक बार ना गुरुजी से पूछ लेना तो फिर हम करेंगे शुरू, एक बार गुरुजी की नॉलेज में होना चाहिए। आंटी कहते ठीक है, हम कोई गलत काम तो करते कर नहीं रहे, शुरू कर लेते हैं। तो अंकल की आवाज बड़ी बुलंद है, तो अब अब तो थोड़े हम <laughs> टाइम हो गया, ओल्ड भी हो गया, तब अंकल की आवाज बड़ी तेज होती थी, तो माइक वगैरह तो होता नहीं था, जितनी संगत थी हमें वो शंकर जी की मूर्ति के पास ही बैठ के और वहां पर शुरू कर दिया। नेक्स्ट मंडे फिर ऐसे हुआ, तो फिर अंकल ने पूछा कि आंटी आपने पूछ लिया गुरुजी से, ऐसा ना हो कि सारे मेरे को कहेंगे तुमने क्या नया ये शुरू कर लिया, क्योंकि यहाँ बाकी मंदिरों की तरह तो होता नहीं है। आंटी कहते कोई बात नहीं, मैं फिर वही ना हिम्मत नहीं होती थी गुरुजी से। फिर भी आंटी ने जैसे भी था, अगले बार गए तो गुरुजी ने खुद ही पूछ लिया कि आंटी कुछ नया शुरू किया। आंटी डर गए थोड़ा सा, फिर कहते हैं गुरुजी कोई गलत तो ही, कहते हैं कमली पाठ तो वध की हुंदा वै। तो वो एक स्टैंप लगा दी गुरुजी ने, तो हम हर मंडे जाते थे। ऐसे करते करते कोई भी त्योहार होना कुछ होना, हमारा एक लटक ही रहती थी कि गुरुजी के पास जाएं, गुरुजी के पास जाएं, क्या दिवाली है क्या होली है। तो ऐसे जाना शुरू हो गए। मुझे याद है एक बार मैं मत्था टेक रही थी गुरुजी को वापसी पे आज्ञा लेने के लिए लंगर प्रसाद के बाद, तो एक आंटी थी, उसके साथ एक बेटा था उनका, वो होगा बारह तेरह साल का बच्चा था। वो मत्था टेक के उठ रहे थे और नेक्स्ट मेरी टर्न थी, तो गुरुजी ने बहुत जोर से बोला, आंटी मुंडे नु ना कुत्ता लै दे। अब मुझे ये नहीं समझ आई कि उन आंटी को बोला या मुझे बोला, क्योंकि अ, इतनी हिम्मत नहीं होती थी कि हम गुरुजी से पूछ लें कि गुरुजी आपने उनको कहा है कि मुझे कहा है। तो मैंने तो ऐसे सोचा, मैं कहा हमारे घर में तो पहले ऑलरेडी है डॉगी, तो अपने मन मन दिमाग लगाते हैं कि हम मुझे थोड़ा कहा होगा, इन्हीं को कहा होगा, बात आई गई होगी। और जब गुरुजी ने महासमाधि ली तब हमारी इंटरेक्शन शुरू हुई थी आपस में, क्योंकि हम टूट गए थे सब, और एक दूसरे से फिर हम गुरुजी के बारे में सत्संग करते रहते थे मंदिर में बैठे हुए। तो वहां मैंने किसी से शेयर किया ये सत्संग कि गुरुजी ने ऐसा बोला था और मैंने तो लेके नहीं दिया डॉगी, क्योंकि हमारे घर तो था। तो वो आंटी कहते हैं आंटी अगर गुरुजी की आवाज किसी के भी कानों में पड़ती है तो आपको वो करना चाहिए था। तो मैं क्या हम अब ले दे, कहते नहीं नहीं आंटी अब वो तो टाइम तो निकल गया, पर गुरुजी ने किसी और तरह से कल्याण कर दिया होगा। तो ये ये भी गुरुजी को भी पता था कि समझ नहीं आई मुझे, इग्नोरेंस में हो गया ये सारा कुछ।
तो फिर हमको वो निकल गया, टाइम तो निकल गया, क्योंकि कहते हैं ना गुरु जो कहते हैं वो हमें उसी टाइम कर लेना चाहिए फॉलो, क्योंकि उसी में हमारा कल्याण होता है। टाइम निकल गया, कल्याण तो वो करेंगे <clears throat> लेकिन वो किस तरह से करते हैं ये उनके हाथ में है, हमें उसका कुछ नहीं पता चलता। ऐसे ही, अ, गुरु जी के टाइम पे हमें जब मैरिजेस होती थी तो कार्ड मिलते थे, उम, शादी के लिए, और हम गुरु जी की तरफ से जाते थे संगत, और बड़ा अच्छा लगता था। हमें भी दो तीन बार कार्ड्स मिले गुरु जी के श- वहाँ से अ, संगत के शादियों के लिए। तो एक दो बार तो अंकल पंजाब भी गए थे, सारे इकट्ठे होकर जाते थे, एक ही गाड़ी में चले जाना और शादी अटेंड करके जो गुरु जी का हुक्म होता था तो वापस आ जाते। एक बार अ, हमें चांस मिला, किसी रेलवे के कोई था, अ, बड़ा बंदा था, उसके बेटी की शादी थी, तो वो दिल्ली के रास्ते नहीं आते थे। हमने एक दो जो उम, संगत थी आपस में ये डिसाइड किया कि हम इकट्ठे ही गाड़ियाँ आगे पीछे रख लेंगे, ताकि तब ये वगैरह तो जीपीएस वगैरह तो होते नहीं थे, ताकि हमें ढूँढने में प्रॉब्लम ना आए। तो हम जैसे वहाँ पहुँचे तो उन्होंने एक गुरुजी के लिए सोफा रखा हुआ था बड़ा सजा के, वो कपड़ा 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 लगा के अच्छा सा, और नीचे संगत के बैठने के लिए गद्दे वगैरह डाल रखे थे। तो हम वहीं सारी संगत वहाँ जाके वहीं मत्था टेकते और बैठ जाते। अभी हमें बैठे दस पंद्रह मिनट हुए तो गुरुजी आ गए वहाँ पर। तो इतना मतलब कि वो देख के ऐसा हुआ कि गुरुजी आ गए, गुरुजी आ गए, सारी संगत ऐसे एक्साइटेड हो गई, गुरुजी आके विराजमान हो गए सोफे पे। तो वो जिस जिसके घर में शादी थी वो आया और उसके साथ और भी रेलवे के मिनिस्टर्स वगैरह थे। तो वो इंट्रोड्यूस करवाने लगे, गुरुजी ये ये है, ये ये है, ये ये है। तो गुरुजी बड़े स्माइल कर करके उनको सारे को ऐसे ऐसे कर रहे हैं, आगे से हाथ जोड़ रहे हैं। और उसके बाद जैसे वो खत्म हो गया उसने बोलना, तो गुरुजी ने ऐसे बोला, कहते ए मेरी संगत है। तो जैसे बोलो ने गुरुजी ने बोला कि ये मेरी संगत है, वो ऐसे गूज बम्ब हो गए कि गुरुजी ने हमें अपना कहा। ये बहुत बड़ी बात है कि हमें, हम ये सोचते थे कि हमारी एडमिशन होगी गुरुजी के पास। गुरुजी काफी देर बैठे रहे, संगत सारी बैठी गुरुजी के पास। फिर गुरुजी कहते हैं ਇੱਥੇ ਮੈਨੂੰ ਦੇਖਣ ਆਏ ਹੋ, ਖਾਓ ਪੀਓ, ਵਿਆਹ ਅਟੈਂਡ ਕਰਨ ਆਏ ਹੋ, ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਥੋੜਾ ਬੈਠਣ ਆਏ ਹੋ। तो गुरुजी ने फिर हमें सबको भेज दिया, लेकिन वो वहाँ खाने में मन किसी का भी नहीं था, यही था कि फटाफट फटाफट अंदर डालो और आके गुरुजी के चरणों में फिर से बैठ जाओ। फिर गुरुजी बैठे, फिर गुरुजी ने अपने हाथों से पूरी जितनी भी वहाँ पर संगत किया, जब वाकई भी उनके गेस्ट आए हुए थे, इवन की दूल्हा दुल्हन, सबको अपने हाथों से प्रसाद बांटा, लड्डू प्रसाद था, सबको दिया। उसके बाद गुरुजी बैठे रहे थोड़ी देर के लिए, फिर गुरुजी वापस जाने के लिए तैयार हो गए। तो जैसे गुरुजी चल रहे तो सारी संगत उठ के साथ में पीछे पीछे जा रही गुरुजी को देने के, रिगार्ड्स देने के लिए कि गुरुजी जा रहे हैं। हम लोग मतलब कि भाग रहे थे और गुरुजी चल रहे थे, इतना फास्ट गुरुजी, फटाफट गुरुजी गाड़ी में बैठ गए और सब संगत माथा टेकने लग गई। अब मैं मैं पीछे थी, तो मैं सोच रही कि मैं टेकू माथा ना, हाथ वो हमारी उन चक्करों में पड़ रहे थे ना कि हाथों से भी खाया है, हाथ गंदे हैं, प्रणाम करें ना करें। तो गुरुजी गाड़ी में बैठ के दरवाजा बंद होने लगा, तो जेतरा अंकल खड़े थे, कहते आंटी आओ तुसी भी मत्था टेको, क्यों नहीं ठीकते फिर। मैं मत्था टेके उठी, साथ ही दरवाजा बंद करने लगे, तो गुरुजी का वो जो चोला पहना हुआ था वो गाड़ी में आ रहा था। अब दिल में फिर वही चल रही थी कि मैं उठा हाथ लगाऊं ना, फिर भी मैंने कहा नहीं ये खराब हो जाएगा। तो मैंने दिल में जैसे वो रिगार्ड करते हैं ना, हे गुरु महाराज की अगर कोई गलती हो तो माफ कर देना। तो मैं कहा गुरु जी जय गुरु जी दिल में बोल के वो अंदर को करने लगे। गुरु जी मुझे देख के ऐसे हंसे और बड़े जोर से बोले जय गुरु महाराज। मैं कहा हे राम, गुरु जी तो वो मैं शर्मिंदा सी हो गई एकदम से, कुछ समझ नहीं आई कि मेरे साथ ब्लैंक हो गई एकदम। दरवाजा बंद हुआ, मैंने मत्था टेका, गाड़ी चलेगी गुरु जी की। तो गुरु जी वो जो हमारे मन में चल रहा, वो गुरु जी को ऐसे एकदम से एकदम से गुरु जी ऐसे झट से बोल देते थे कि जो हमारे अंदर चल रहा है। फिर हमें आता था कि इनको कैसे पता चल जाता कि हमारे अंदर क्या चल रहा है, हम क्या सोच रहे हैं। तो वो हमारे ये जो लम्हे होते हैं ना, हम जब सत्संग करते हैं तो हमें ऐसा लगता है कि हम वो लम्हे दोबारा से जी रहे हैं कि गुरुजी वो रहे वही वो सामने बैठे हैं, चल रहे हैं। तो वो भी बड़ा अच्छा लगता है कि उस अपने मालिक को याद करना। एक बार मुझे याद है एम्पायर स्टेट में अक्सर हम एमजी रोड पे लेट हो जाते थे, रश बहुत होता था, अंकल भी अपने जॉब से आते थे, फिर हम चलते थे गुरुजी के पास, तो अक्सर लेट हो जाते थे। एक बार हम जल्दी पहुँच गए बहुत, और पूरा हाल खाली पड़ा था अभी। तो मैं बड़ी खुश हुई, मैं कहा चलो आज तो हम जल्दी पहुँच गए। गुरुजी साइड टेबल पे बैठे थे, तो मैं जैसे ही वो तीन स्टेप एम्पायर स्टेट के नीचे उतरी तो गुरुजी वहीं से कहते चल आंटी ऊपर। तो मैं वहीं से, वो गुरुजी का जब कहना होता था ना तो बंदा ऑटोमेटिकली ऐसे ही हो जाता जैसे गुरुजी आपको ऑर्डर करते थे। तो मैं ऑटोमेटिकली अपने आप ही टर्न हुई और वापस वहीं से मैंने हाथ जोड़े और वापस हो गई। तो आगे से जोशी अंकल आ रहे हैं, कहते हैं आंटी पूरा खाली पिया तुसी ऊपर कितने चले। और मैं इससे पहले कुछ कहती, गुरुजी अंकल को बड़े डांट के बोले, कहते जोशी मैं कहता ऊपर। और मैं फटाफट वो सीढ़ियां चढ़ी, ऊपर जाके बैठ गई। तो दिल में वही चल रहा था कि पूरा खाली पड़ा, वैसे तो हम लेट हो जाते हैं, आज जल्दी आए तो गुरुजी ने ऊपर भेज दिया। हम हम अपनी वो से सोचते हैं ना, अपने दिमाग से कि गुरुजी ने पता नहीं हमारे में क्या कमी है, गुरुजी ने ऊपर भेज दिया, पास नहीं बिठाते हमें। दिल में कई कुछ चलने लग जाता है। तो उसके बाद हम नेक्स्ट टाइम सत्संग पे गए तो वहाँ किसी ने सत्संग किया कि जब गुरुजी वो मुझको देख रहे हैं ऐसे, गुरुजी जवाब आपको ऐसे कहते हैं सत्संग में दिलवाते हैं, और वो आंटी जो सत्संग कर रहे हैं मुझे देख रहे हैं। कहते हैं कई बार गुरुजी क्या करते हैं कि जब हम आते हैं तो हमें ऊपर भेज देते हैं, तो सेम मतलब वो कह रहे हैं, कहते वो गुरुजी ने आपको दस सीढ़ियां नहीं चढ़ाई, वो पता नहीं गुरुजी ने आपको कहाँ ऊपर कर दिया, आपका लेवल, आपका सब चीजें, वो आपको अकेला वो ब्लेस नहीं करते कि आप ऊपर जाओ, वो उनकी मर्जी है, उनकी रजा है। संगत उसके बाद मैं नीचे बैठने की मेरी हिम्मत ही नहीं हुई, मैं आती मत्था टेकता, गुरुजी ने कुछ नहीं कहा कभी भी, मत्था टेकती सीधा ऊपर वापस मुड़ के, फिर मेरे साथ हमारी फैमिली भी ऊपर चले जाती। तो हम ऊपर ही बैठ रहे थे, तो हमारी लास्ट टर्न में जाके लंगर प्रसाद की भी बारी आती। तो इस लंगर प्रसाद से भी एक सत्संग है आगे, जब गुरुजी ने महासमाधि का दिन लेनी थी मई में, तो तब फोर्टीन मई को गुरुजी बड़े मंदिर आए थे, वैसे किसी को लेकर मंदिर दिखाने के लिए। तो तब गुरुजी ना बहुत उस दिन बड़े डाउन से लग रहे थे गुरुजी। हम ऐसे, हमारा मंडे होता था कि आना ही आना है मंदिर, हम मंदिर आ रहे हैं तो मेरी बेटी कहती है पापा पीछे गुरुजी की गाड़ी आ रही है, तो हमने गाड़ी साइड पे कर ली कि ताकि गुरुजी की गाड़ी आगे निकल जाए। और हम वहां पहुंचे, हमारे आगे आगे गुरुजी अंदर गए हैं। थोड़ी देर बाद गाड़ी लगा के, तब तो वो पार्किंग में थोड़ी संगत होती थी, पार्किंग में गाड़ी लगाई और शूज स्टैंड ना बाहर बिल्कुल गणेश जी की तरफ से मुड़ के अब अंदर की तरफ ही होता था। शूज निकालने लगे तो इतने में वो अनीश लड़का होता था जो वहां पर देखता था, या माली अंकल होते थे, वो कहता है आंटी गुरुजी ने कहा कि सारी संगत वापस चले जाओ। तो ठीक है, हमने ये सोचा, अब दिल में तो पहले एक्साइटमेंट थी भी गुरुजी आए हुए मंदिर, फिर हुक्म आ गया गुरुजी का चलो, हमने दोबारा चप्पलें उतारने, अभी उतारी भी नहीं थी तो वहीं से मत्था टेका, बाहर बाहर को निकलने लगे, लेकिन ध्यान वो ही गुरुजी की तरफ ही। तो गुरुजी धीरे धीरे चल के जा रहे थे, वैसे तो बहुत तेज चलते हैं गुरुजी। तो अम, अंकल अभी अंदर ही आए तो मैं गुरुजी का हुक्म हो गया कि बाहर चलो, कहते चलो चलो। अंकल ने तो फटाफट अभी शूज भी नहीं उतारे थे क्योंकि गाड़ी लगा के आए थे। हाँ वहीं से पलटने लगे तो इतने में अनीश फिर बाहर आया, कहता गुरुजी ने बोला कि रोला नहीं पाना, आके राम नाल बैठ जाओ या सेवा कर लो, लेकिन शोर नहीं करना, बै- आ जाओ वापस। तो ऐसा कि लॉटरी निकल गई, गुरुजी ने बुला लिया वापस, तो हम सब पहुंच गए अंदर। अब सेवा गुरुजी को तो पता था हम अभी भी आए हैं, सेवा क्या करते हम, तो फिर बैठ गए एक तरफ में, वो कॉफी स्टैंड सा जो बना हुआ है, पहले वहां पर बड़े फंक्शन में कॉफी वहां सर्व होती थी, वो सिमटेड सा जो बना हुआ ना, उसका टाइलों से बना हुआ एक प्लेटफॉर्म है, वहां पर कॉफी प्रसाद सर्व होता था। तो हम सब वहीं पर बैठ गए नीचे जमीन पर, और बैठ के हम गुरु जी को, गुरु जी उस वाले पार्क में बैठे थे जहाँ आप झूला वगैरह और फाउंटेन लगे हुआ है, तो वहीं आसपास सारी संगत बैठ गई। तो वो गुरु जी तो कहते हैं ना, जानी जान सब कुछ जानते हैं। फिर गुरु जी ने धीरे धीरे एक आंटी को बोला कि जाओ इनके लिए चाय प्रसाद बनाओ। फिर गुरु जी ने पकौड़े बनवाए। तो हम वहीं बैठे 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 बैठे, मंडे का दिन था, तो गुरु जी को देख रहे हैं। और गुरु जी फिर गुरु जी ने क्या किया कि उसके बाद अपने हाथों से प्रसाद बांटना शुरू कर दिया कि मत्था टेको और घर। उसने गुरुजी बहुत देर बैठे रहे, कहीं तो आठ बजे मंदिर बंद हो जाता है, आठ सवा आठ नौ बजे के चले थे, तो नौ बजे हमें आज्ञा मिली। और उस दिन गुरुजी कुछ कुछ सब संगत को कह रहे थे, पर जब हम वापस आए तो मेरे अंकल कहते हैं मेरे को ना गुरुजी आज बड़े डाउन से लग रहे हैं। मैं कहा नहीं नहीं, अपने दिल में तो ये है कि गुरुजी को सबका कल्याण करते हैं, फिर यही होता कि अपना जप तप करके ठीक हो जाएंगे, पर हमें वो लगा कि ठीक नहीं है गुरुजी जैसे। फिर वापस आ गए हम घर। तो हमारा फिर संडे को डे था, हम गए हैं तो दो संडे की बात है कि अ, हम ऊपर जाके बैठे तो शब्द उस दिन बड़े वो लगे जैसे बड़े वियोग के शब्द होते हैं, वो कभी लगे नहीं थे एम्पायर स्टेट में शब्द। तो मैं अपने दिल में सोचने लगी पता नहीं सुख हो गुरुजी ऐसे ऐसे शब्द क्यों लगवा रहे हैं, पता नहीं गुरुजी ने यहाँ से कहीं चले जाना है। हमें था जैसे डुगरी छोड़ा है, चंडीगढ़ छोड़ा है और पंचकूला वगैरह छोड़ा है, ऐसे गुरुजी अब दिल्ली छोड़कर कहीं और जाके लग तो यही रहा है कि कहीं चले जाएंगे कि गुरुजी बड़े वियोग वाले शब्द लगाए। फिर वहां पर एक शब्द चल रहा था कि जब हम गुरु के लिए दो कदम चलते हैं, गुरु जी हमारे लिए सौ कदम चलते हैं। वो एक शब्द में था ये कि गुरु आपके लिए क्या कुछ करते हैं आपको नहीं पता। तो मैं अपने दिल में सोच रही, मैं कि कहीं मैं, हमें तो कई देर से गुरु जी ने ऊपर ही बिठा रखा है, अपने चरणों में तो बिठाते ही नहीं है। तो उस दिन हम नीचे जब हमारी कॉल आई लंगर प्रसाद के लिए, तो हम नीचे जा रहे तो पूरा फुल हो चुका था लास्ट राउंड में भी। तो हम फिर वापस आने लगे, हम चारों ही थे, मैं, अंकल और बच्चे दोनों। तो सेवादार ने हमें इशारा किया कि आप, आप नीचे आ जाओ। तो मैं ऐसे, अंकल कह रहे कि जगह नहीं है, कहते मैं बना देता हूँ। तो उन्होंने बिलु-, बिल्कुल एक चटाई लेकर गुरु जी के राइट साइड पर बिछा दी और हम चारों को वहां बिठा दिया। और कभी हम चारों को एक थाली में प्रसाद मिला भी नहीं था उस दिन। और हम, मेरी पूरी जो एक बार ऐसा था कि मैं और अंकल इधर बैठे और पूरा मेरा शरीर जो गुरु जी के वो कारपेट जो थी चरणों की उसके ऊपर था और अंदर से प्रसाद वो खाया नहीं जा रहा था। एक बार ऐसे मिला, नेक्स्ट टाइम फिर वो वैसे फिर भी हुआ कि हमें लेफ्ट, लेफ्ट साइड पे बैठा, तब बच्चे सामने थे तो वो कह रहे हमसे प्रसाद नहीं लिया जा रहा। तो वो गुरुजी दिल की ऐसे जानते हैं कि एकदम से गुरुजी ने मतलब कि वो हमें वो भी भूख मिटा दी कि अपने बिल्कुल चरणों में दो बार बिठा के क्या कल्याण किया ये गुरुजी जाने हमारा। तो मन की बात ऐसे जानते हैं, आंखों आंखों में ही गुरुजी हमारा कल्याण करते जाते हैं। ऐसे, अ, मंदिर में जब सेवा चलती थी तो, अ, ओपन सेवा होती थी, संगत थोड़ी होती थी, तो हमें बड़ा क्रेज रहता था कि मंदिर में कोई भी नहीं होता था और सेवा करते थे, कभी कहाँ कभी कहाँ। एक बार वैसाखी का फंक्शन था और ना उन दिनों में बड़ी धूप चल रही थी, तो सेवा के लिए खुला था मंदिर। तो हम सब, अ, एक ग्रुप था हमारा, तो इकट्ठे जाते थे सेवा करने के लिए। तो उस दिन मुझे फोन आया कि आप चलोगे सेवा पे। तो मेरी ना थोड़ी तबीयत ऐसी थी, मैं क्या नहीं बड़ी धूप है, जैसे मैं घर में बोल रही हूँ, मैं क्या नहीं धूप बड़ी है, मैंने नहीं जाना आज।
तो कहते चलो ठीक है, वो चली गई सारी। तो वहां जब गए तो और आंटियां भी नहीं आई थी, कोई भी नहीं आया हुआ था वहां पर आंटीज, बस यही दो थी जो हमारी सोसाइटी से हमारे साथ जाती हैं। तो अनीश कह रहा कि आंटी और नहीं कोई आया? कहती नहीं, वो एक आंटी, कहते मेरा नाम लिया, कहते वो कहते बड़ी धूप है, मैं नहीं जाना आज। तो अभी वो बात कर रहे हैं तो उधर गुरु जी का फोन आ गया। कहंदे अनीश किन्नियां आंटियां आई हैं? वो कहंदे गुरु जी सिर्फ दो। कहंदे सिर्फ दो आंटियां क्यों नहीं आईयां बाकियां? उसके मुंह, वो बात कर रहे थे ना तो उनके मुंह में यही था, कहते गुरु जी आज धूप बड़ी है। कहंदे की कहंदी धुप, बुला सा, जो मैं क्या भी धुप बड़ी है। गुरु जी कहंदे की कहंदी धुप, बुला सारिਆਂ नूं। फिर उसके बाद फोन आया कि आप आ जाओ सारे। फिर हमने किसी और आंटी के साथ शेयर किया, अ, गाड़ी राइड का, और हम सब फटाफट ऐसे धड़ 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 सर सब मंदिर पहुंच गए, सब भूल गए कि। और थोड़ी देर के बाद ही वहां पर गुरुजी ने बादल कर दिए और बड़े आराम से सेवा चलती रही जैसे होती थी। तो ऐसे ही <clears throat> गुरु जी का ना एक अपना तरीका है, आपको कैसे किस तरह कब कैसे ब्लेस करना है। अ, अ, 2004 में, अ, गुरु जी के, अ, जब शिव जी का प्रतिमा बनी हुई है उसमें से केसर निकला था होली वाले दिन। तो वो, अ, जब सबने सेवा कर ली तो वो केसर के फिर सबने तिलक लगाए थे, एकदम से खुशबू खुशबू फैल गई उसकी सारी। तो गुरुजी, अ, जब संगत रात को हो गई तो गुरुजी कहते फिर आज खेली केसर नाल होली, नेक्स्ट टाइम तो मंदिर होली मनावांगे। नेक्स्ट जब आया 2005 की आई, अ, होली, तो हमें था कि गुरुजी ने कहा था होली मनाएंगे तो गुरुजी बुलाएंगे। तब इतने फोन फोन नहीं होते थे हमारे पास, तो हमने कहा कि जिसको भी पता चले, अगर किसी को भी इंफॉर्मेशन आए ना कि मंदिर से कि कुछ है तो प्लीज सबको कन्वे कर देना। तो उस दिन वही मंदिर से बुलावा आया तो हम सब फटाफट फटाफट चले गए, मंदिर पहुंच गए। तो वो बड़ा अच्छा गुरुजी ने किया हुआ था कि उम, पहले मत्था टेको, मत्था टेक के फिर बाहर गेट पे ही उन्होंने गुजिया प्रसाद और चाय प्रसाद और नमकीन वगैरह रखवाया हुआ था। और उसके बाद आप बाहर आओ, बाहर आके खेलो अपना होली और फिर अपने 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 घर को प्रस्थान कर लो। खेलने के बाद फिर अंदर आना लो नहीं था। तो ऐसे हम पहले हमने मत्था टेका, प्रसाद लिया। तो हम ऐसे अ, जितने भी बैठे थे ना संगत, कहते चलो आज मस्ती का माहौल है, कोई शंकर जी का गाना अ, भजन गाते हैं। तो हम वहाँ गाने लग गए, नाचने, अब साथ में नाच रहे गा रहे मस्ती कर रहे बाहर वाली साइड पे ही मंदिर की। तो उतने में सिंगला अंकल आते हैं, कहते आ, मोटी आंटी आज आ रही है तो मंदिर में क्या? हाँ जी अंकल। कहते चलो आज ना गुरुजी को यही भजन सुनाना, मुझे बहुत अच्छा लगा है। मैं क्या अंकल, मैं मतलब कि ऐसा हो जाता है गुरुजी पूछते थे ना कहाँ रहते हो, हमें अपना एड्रेस ही भूल जाता था, पता नहीं कहाँ रहते हैं, ऐसे ब्लैंक हो जाते थे। मैं कहा नहीं नहीं अंकल, गुरुजी के सामने कहाँ गाया जाएगा, वो पूछते कुछ हैं और आंसर कुछ निकलता है। ਅੱਗੋਂ ਆਂਟੀ कहते हैं नहीं नहीं आंटी टाइम मौका ਮਿਲਦਾ ਪਿਆ ਵਾ, ਗਵਾਓ ਨਾ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ, ਗੁਰੂ ਜੀ ਦੀ ਇੱਛਾ ਹੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ, ਅੰਕਲ ਨੇ ਥੋੜਾ ਕਿਹਾ ਤੁਹਾਨੂੰ।
तो हम सब जितनी आंटीज थी वहाँ चार पाँच और, तो सारे कहते हैं अंकल हम भी तो गा रहे थे, आप आंटी को बुला रहे हो, हमें भी बुला लो। तो ऐसे और कहते ठीक है आ जाना तुम, लेकिन फिर आज्ञा मत लेना, बाहर बैठ जाना, और जब संगत चली जाएगी फिर गुरुजी से परमिशन लेके हम करेंगे, आज मस्ती करेंगे वहां पर। तो हम बड़े सब एक्साइटमेंट और सज धज के सब, कोई चूड़ियां डाल ये कर, जैसे भगवान के आगे होते हैं ना ऐसे सब हम बैठे रहे। तो अंकल ने फिर धीरे से इशारा किया कि आ जाओ अंदर। तो बीस पच्चीस संगत होगी जब गुरुजी ने बिठाई हुई थी पीछे एम्पायर स्टेट में ही। तो हम निकलने लगे तो अंकल कहते हैं अगर गुरुजी को पसंद नहीं आया ना तो गुरुजी ने डांट दिया तो गुस्सा मत करना आंटी, वो भी ब्लेसिंग है गुरुजी की। मैं क्या अंकल जो जितनी हिम्मत बनी थी थोड़ी गाने की वो भी खत्म करवा दिया आपने, तो मेरे से तो निकले ही। कहते नहीं नहीं गुरुजी सब संभालेंगे। जैसे हम अंदर गए तो गुरुजी ने इशारा किया तो डीजे अंकल ने बज, वो बंद कर दिया जो जो गाने लगे हुए थे पंजाबी तब। तो एकदम से पिन ड्रॉप साइलेंस हो, ऐसे मन हो पता नहीं कैसे गाएंगे क्या करेंगे। तो मैं तो फटाफट गुरुजी के चरण छुए हो गए हम शुरू। एक दो स्टैंजे बोले थे तो गुरुजी ने बोला चल आंटी ऐश कर। फिर फिर अ, मैं थोड़ा हो गई, मैं क्या हो लगता है गुरुजी को पसंद नहीं आया, गुरुजी ने दो के बाद ही बंद करवा दिया कि चल आंटी ऐश कर। फिर गुरुजी ने फिर बोला आंटी चल आंटी ऐश कर, तो मैं चुप हो गई। फिर बाकी आंटीज कहने लगे कि गुरुजी इनको बार बार कह रहे हैं, हमें तो आशीर्वाद दे ही नहीं रहे। फिर कहते सब आंटियां ऐश करो। वो एक्चुअली हुआ क्या था, हम तो देख नहीं रहे थे गुरुजी की ओर, हम तो अपने गाने में मस्त थे, अभी पता नहीं ठीक गाया जाएगा नहीं गाया जाएगा, गुरुजी को पसंद आएगा। तो अंकल लोग जो पीछे बैठे हुए थे कहते गुरुजी आपको वो देख के ना इतना हंस रहे थे जैसे ट्रांस में चले गए, और अपने जो पल्लू थे गुरुजी के साड़ी वो धो वो डालते थे वो दुपट्टा सा, कहते गुरुजी ने अपने मुंह पे रख के ब्लश करे ऐसे हंस हंस के, गुरुजी का बहुत बुरा हाल था। और वो, वो भजन था एक दिन शिव बोले भंडारी, तो उसमें ऐसा लग रहा था कि गुरुजी जैसे वो उसी ट्रांस में चले गए हैं, और कहते उनसे ना भी सुना नहीं जा रहा था, करे हंस हंस के लोटपोट हो रहे थे गुरुजी तुम्हें देख देख के। तो वो उस दिन फिर मेरे को याद आया कि देसी हिसाब से उस दिन मेरा बर्थडे था, और मालिक ने इतनी ब्लेसिंग्स की, इतनी ब्लेसिंग की। आज मुझे लगता है कि वही वही ब्लेसिंग का असर है कि हम जिंदगी हमारी इतनी, देखो सुख दुख आते रहते हैं, जिंदगी चलती रहती है। गुरुजी गए हमारे लिए वही सबसे बड़ा लॉस था कि गुरुजी हमें छोड़ के चले गए। तब हमें ये नहीं पता था ना ये भगवान है, ये जाएंगे नहीं, हमारे लिए तो ये था कि गुरुजी चले गए। लेकिन गुरुजी ने हमें बहुत वो दिए इंडिकेशन की, तभी दिए बहुत ज्यादा, तभी मेरे को इतनी फ्रेग्रेंस आई थी कि इतनी मुझे आज तक नहीं आई। तो फिर गुरुजी का मुझे, मैंने वैसे वो पहले सत्संग किए हुए हैं, गुरुजी ने बेटे को दर्शन दिए चिंतपूर्णी माता के मंदिर में, बेटा खुद नहीं गया था, उसका फ्रेंड गया था, उसने मंदिर की फोटो शेयर की थी, तो उसमें सट के साथ में मंदिर बना हुआ था गुरुजी का, और गुरुजी साक्षात बैठे हुए, और हर पिंडी में गुरुजी की अलग अलग चोलों में वो थी प्रतिमा बनी हुई थी, वो स्वरूप बने हुए थे। तो वो भी गुरुजी ने हमें दिखाया कि मैं सब जगह हूँ। फिर गुरुजी ने आ, का फोन आया था एक दिन महासमाधि के बाद, जो हमें समझ ही नहीं आई और हम मूर्खों ने ध्यान से सुना भी नहीं। हमने तो ये सोचा पता नहीं किसी का रॉन्ग नंबर है, वो बंद कर दिया फोन हमने। फिर हम अब अभी फील करते हैं भी ऐसा हमने तब अनजाने में हुआ जो कुछ हुआ, वो गुरुजी की वो भी लीला होती है, कुछ दिखाते हैं कुछ छिपाते हैं। ऐसे ही सांभ हमें उन्होंने संभाला कि मैं सब जगह हूँ। बड़े मंदिर में जो बड़ा स्वरूप है गुरुजी का, तब हर रोज वहां पर ना सुखमनी साहब जी का पाठ होता था गुरु जी के जाने के बाद। तो एक दिन पाठ चल रहा था, पाठ से पहले एक दो शब्द चलते थे, तो उसमें शब्द लगा हुआ था, सो सतगुरु प्यारा मेरे नाल है। तो मुझे सुन के ना एकदम से अनजान थे कि गुरुजी तो चले गए, तो वो रोना आ रहा था कि अब कहाँ गुरुजी साथ। तो मैं ऐसे बैठी रो रही थी, आंख हम ना रोते नहीं थे क्योंकि एक शुरू होता था ना फिर सब शुरू हो जाता, तो वो छुपाने की कोशिश करते थे। तो बिटिया बैठी थी साथ में, मुझे ऐसे ऐसे करी, कहती मामा सामने गुरुजी का स्वरूप देखो। तो मैं देखी तो गुरुजी भी जोर जोर से रो रहे थे। फिर मैं कहनी गुरुजी मैंने मैं हमने आप, आप तो कहीं नहीं गए, आप तो इनकी इतने इंडिकेशन दे रहे हो हमें, तो आप कहीं गए नहीं। बस ऐसे गुरुजी ने संभाला, सुख दुख आते रहे चलते रहे। तो ए, एक बार मुझे याद है कि हम गए गुरुजी के पास, हम सारी फैमिली गए थे, मतलब कि मेरे देवर, mother in law, father in law. उस दिन भी कोई सेलिब्रेशन थी, किसी का बर्थडे था हमारे घर, तो हमने बर्थडे में नाके सीधा हम गुरुजी के पास चले गए थे। तो सब बैठ गए, तो एक आंटी बहुत स्वीट सी आंटी थी, मुझे मैं जानती भी नहीं उनको, तो गुरुजी मैनू कहते स्पेशल इंडिकेशन करके, आंटी सत्संग सुन इन्हां दा। तो वो आंटी इतनी धीरे धीरे बोल रही, बिल्कुल धीरे धीरे, मुझे कुछ मैं ऐसे घुस घुस के पास पास सुनने की कोशिश करूं, और गुरुजी के सामने इतना भी ना कहा जाए कि गुरुजी मुझे सुन नहीं रहा। गुरुजी खुद क्या के अंदर अपना चेंज करने चले गए। मैं ऐसे सुनती रही सुनती गई, जिसका मुझे एक भी शब्द, मुझे अभी भी पूछे कोई कि आंटी क्या बोल रही थी, मुझे अभी भी याद नहीं है, कुछ नहीं सुना मुझे, पर मैं सुनती गई आराम से, क्योंकि गुरु जी का हुक्म है सुनो, तो समझ आए ना आए ये अलग बात है। फिर मैं सॉरी भी कहूँ गुरु जी से कि गुरु जी सॉरी, हम तो भूले गए, आप सुन नहीं रहा कुछ और आपको सब पता है कि मुझे कुछ नहीं सुन रहा। तो वैसे गुरु जी की वो आज्ञा मानना, आज्ञा, यही सबसे बड़ी बात होती है। समझ आए ना आए हमने क्या लेना है, वो उनको पता है सब, क्या समझाना है उन्होंने, कब समझाना है। ऐसे एक बार हम एम्पायर स्टेट गए तो दरवाजा बंद था थोड़ा, उस दिन भी हम जल्दी पहुंच गए थे।
तो जैसे ही दरवाजा खुला तो बाहर धूप थी अभी, अ, तो अंदर जो है अंधेरा न, नजर आ रहा था। दरवाजा ऐसे खुला तो वहां पर सिर्फ गुरुजी के ना वाइट जोड़े मुझे ऐसे खड़े नजर आ रहे। संगत मत्था टेक रही, लाइन बन गई थी, लाइन में सब जा रहे थे। चौथे पांचवें नंबर पे हम लोग थे। अंकल भी गए, सारे गए। तो मैंने जैसे वहां नीचे बैठ गई, बैठ के मत्था टेका। मत्था टेक के जैसे ऊपर उठी तो मैंने देखा गुरुजी। मुझे तो गुरुजी दिख नहीं रहे थे क्योंकि दरवाजे के पीछे थे गुरुजी। गुरुजी के सिर्फ वो चरण नजर आ रहे थे और ब्लैक ट्राउजर था, अंधेरे में वो भी नजर नहीं आ रहा था। तो मैं ऐसे एकदम से डर गई, मतलब मेरा रंग फक हो गया और मैं ऐसे जैसे घबरा जाता ना कोई गुरुजी को देख के, ऐसे घबरा गई क्योंकि मन में था गुरुजी यहाँ नहीं है, ये उनके जोड़े रखे हुए हैं, मत्था टेक के सब आगे जा रहे हैं। तो गुरुजी मुझे देख के स्माइल पास करते, कहते चल कमली। <laughs> तो वो गुरुजी ऐसे भी कई बार आपको वो कर देते थे। तो गुरुजी के साथ बहुत अच्छा रहा हमारी जर्नी। और गुरुजी के जाने के बाद फिर समझ आई गुरुजी क्या है। ऐसे ही संगत जी फिर जब गुरुजी जोड़ते हैं उनको पता होता है कि आप पे क्या कष्ट आने क्या नहीं आने। अब गुरुजी को गए भी कितने साल हो गए और उसके बाद आज हम जिंदा हैं, मैं, मेरे अंकल, बच्चा, तो सब गुरुजी की कृपा है। इतने इतने कष्ट आए, दो बार तो गुरुजी ने मुझे संभाला। मेरी तो आंखें चली गई थी बिल्कुल, सेंस ऑर्गन जड़े सब फेल हो गए थे, मेरे दांत हिलने लग गए थे, कानों से सुनना बंद हो गया था। तो मैं मोटी थी बहुत, गुरुजी ने मुझे पतला किया और गुरुजी ने ये भी बताया भी था कि सपने में, ड्रीम में आके कि दस किलो कट करांगा, चिंता ना करी। तो गुरुजी ने मुझे वो फिट एंड फाइन कर दिया। लेकिन हम अपने बीच में दवाइयां दवाइयां शुरू कर दी, घबरा गए सारे। अंकल कहते चल चल टेस्ट करवा, पैरामीटर सारे गलत आए। टेस्ट करवाने के बाद, ये बारह की बात है, तेरह को टेस्ट करवाया। तो वो दवाइयां जब खानी शुरू कर दी तो मेरे सेंस ऑर्गन खराब हो गए थे सारे, बिल्कुल स्किन इतनी खराब हो गई सारा। लेकिन विद इन टू मंथ्स गुरुजी ने सारा दोबारा मेरे को सब ठीक कर दिया, मेरी आंखें भी ठीक कर दी जिसका कि मुझे दिखाई देना बिल्कुल बंद हो गया था। और अभी भी डॉक्टर, अभी भी मैं चेकअप के लिए जाती हूँ, वो जरूर पूछता है, कहते अब अब आपकी आंखें ठीक है, ये वो हुआ क्या था आपको? मैं क्या तेरे को क्या बताऊं, मैं हमारे गुरुजी क्या क्या करते, तू तो मानेगा ही नहीं। और भी दो साल पहले भी मुझे डेंगू हुआ था, डेंगू के साथ ही मुझे और कई मेडिकल वो भी पैरामीटर हिल गए थे मेरे, छह सौ पे शुगर चली गई थी और फोर्टी पे मेरा बीपी चला गया था और फुल ब्लैडर मेरे को यूटीआई वगैरह हो गई। दस पंद्रह दिन मैं हॉस्पिटल में रही। पाँच पाँच दिन के बाद आके गुरु डॉक्टर ने बोल दिया कि आपका कोई भी दवाई सूट नहीं कर रही, हम हेल्पलेस हैं। तो ठीक है, हमने कहा जो गुरुजी की जिंदगी, क्योंकि गुरुजी ने मुझे पहले ही इंडिकेशन देने शुरू कर दिया कि अपना ध्यान रख, ध्यान रख। पर मुझे समझ नहीं आती थी गुरुजी क्यों कह रहे हैं ध्यान रख, ध्यान रख। तो फिर अ, मेरे को ना ये कैलिफोर्निया की संगत के साथ ऐसी सत्संग शेयर करना था। तो अंकल कह रहे तू आंटी को फोन करके ना आज मना कर दे, तो कैसे गा- कर पाएगी सत्संग, तू तो हॉस्पिटल में बैठी है, तो बोला बोला नहीं जाएगा तेरे को इतनी देर। मैं कहा नहीं मैंने मना नहीं करना, जितना बोला जाएगा ठीक है, गुरुजी को पता है मैं बीमार हूँ, अपने आप हिम्मत देंगे। वो मैंने सत्संग किया और सत्संग करने के बाद सुब- क्योंकि वहां पर रात थी, इंडिया में हमारे मॉर्निंग थी, तो सत्संग किया। सत्संग के बाद वो सेम मेडिसिन मेरे को सूट करनी शुरू हो गई और गुरुजी कोई ना कोई आपको वो निकाल देते हैं रास्ता। तब गुरुजी ने मुझे ड्रीम भी दिखाया कि ड्रीम में गुरुजी मुझे लेने आ गए हैं, कहते रेनू चल। मैं कहती मैं गुरुजी की ऐसी बाजू में बाजू डाल के चलती हूँ साथ में। हम घर से निकल के लिफ्ट तक आते हैं गुरुजी के साथ, तो मैं कहती चल लिफ्ट का बटन मैं दबा देती हूँ, गुरुजी थोड़ा दबाएंगे। बटन दबाती हूँ तो पीछे मुड़ के देखती हूँ गुरुजी है ही नहीं। मैं वापस आ जाती हूँ तो गुरुजी हमारे घर में और पड़ोसियों के घर के आस पास बीच में खड़े हैं और दोनों घरों में संगत भरी पड़ी है, हमारे घर भी और पड़ोसियों के घर भी। वो भी गुरुजी को मानते हैं, हमारे पड़ोसी भी। तो वहां बीच में खड़े होकर गुरुजी कुछ मेरे बारे में ही उनको बता रहे हैं। मैं फटाफट इधर आ गई कि गुरुजी कहेंगे मेरी बातें सुन रही है। उसके बाद मेरी आंख खुल गई क्योंकि मैं हॉस्पिटल में थी। तो अंकल ने म- आवाज दी कि वो देखो मेडिसिन देने आए हैं। तो ये गुरु जी की लीला है, गुरु जी आपको कैसे कब कैसे बचा लेते हैं। मुझे बचाया, अंकल को एक दो बार बचाया गुरु जी ने। आज अंकल अवेलेबल नहीं है, अंकल मैं अकेले ही कर रही हूँ सत्संग, अंकल को कोई काम आ गया वो चले गए हैं। तो अंकल का सत्संग फिर अंकल ही शेयर कर पाते हैं, नहीं तो मैं थोड़ा सा सुना देती हूँ कि अ, हाँ ठीक है अंकल।
सुना दीजिए, सुना दीजिए।
अ, अंकल को जो हम पहली जब जाते थे ना गुरुजी के पास तो बड़े मंदिर जाते थे, तो कुछ लोग ना पहले गद्दी पे मत्था टेक रहे थे, कुछ शंकर जी की प्रतिमा पे टेक रहे थे। तो अंकल कंफ्यूज हो गए क्योंकि हम नए नए जुड़े थे तब। अंकल सोच रहे कि मैं पहले इस तरफ मत्था टेकूं कि पहले उस तरफ टेकूं। चलो वो फिर जैसे भी हुआ टेक के निकल आए। तो फिर उम, तब मंदिर में ऐसा नहीं होता था कि थोड़ी देर के लिए बैठना, तब तो ऐसा होता था कि रंगोली के पास आके सत्संग शुरू हो जाते थे। मत्था टेका, वहां प्रसाद लिया, फिर रंगोली के पास बैठ के सत्संग करने लग गए सारे जने। सत्संग हो रहा था, सत्संग सुना, जैसे वो मंत्र जाप हुआ, मत्था टेकने लगे। तो गुरु जी ने शंकर जी की प्रतिमा में नीचे वाला तो वो जो था वो प्रतिमा थी, ऊपर जो फेस था वो गुरु जी का था। तो गुरु जी ने ये अंकल एकदम से परे- हैरान से हो गए कि ये तो नीचे तो शंकर जी ऊपर गुरु जी हैं। तो काफी देर तक कंफ्यूज ही रहे वहां पर। अंकल की आदत है, अंकल ना ज्यादा शेयर नहीं करते अपनी फीलिंग्स ना। तो वो मेरी ना भतीजी ने देख लिया कि बड़े पापा आज आपको कोई अ, कुछ हुआ है आपके साथ अंदर, आप बता नहीं रहे। तब इन्होंने बताया, कहते मन में मेरे डाउट था कि पहले मैं यहाँ मत्था टेकूं कि पहले शंकर जी को टेकूं। तो कहते वो देखो हमारे निकलते ही गुरुजी ने अ, वो समझा दिया कि तू भावे उधर टेक ले, इत्थे टेक ले, चाहे गद्दी पे टेक ले, चाहे इधर टेक ले, मैं तो दोनों तरफ ही हूँ। तो गुरु जी ऐसे हमारे सारे संशय सारे ऐसे दूर करते हैं। एक बार अ, मंदिर में सेवा चल रही थी महाशिवरात्रि की, तो अंकल अ, शिवलिंग की सेवा कर रहे थे। अंकल थे और अंकल के साथ एक और अंकल थे, ये दोनों कर रहे थे। जैसे लंगर प्रसाद का टाइम हुआ तो सिंगला आंटी आवाज देने लगी कि आ जाओ अब लंगर प्रसाद का टाइम हो गया। तो अंकल कहते नहीं नहीं आप कर लो, हमारा अभी ना वो बना हुआ है, लैब बनी हुई है काम करने की, फिर हम नीचे उतर आए ना लंगर प्रसाद के बाद थोड़ा वो आ जाता है, सुस्त हो जाता बंदा, तो हम करके नीचे आएंगे। तो आंटी हंसने लगे, कहते वो लंगर प्रसाद खत्म हो जाएगा अंकल। ये कहते कोई गल नहीं, गुरु जी ते रात च कित्थे खत्म, जे खत्म हो भी गया तो गुरु जी भुक्खा थोड़ा रहन देंगे। आपस में मजाक कर रहे थे। तो तब हम ऐसे होता था कि हम घर से कुछ, आप तब मंदिर में इतना वो भी नहीं था कि पास में कोई दुकानें हैं या कुछ है, हम घर से ही कुछ कुछ, जैसे चार बंदे गए हैं तो सात आठ का बना के ले जाते हैं, दो गए हैं तो ऐसा बना के ले जाता कि सारी संगत आपस में मिल बांट के। तो हमसे क्या करते थे कि अगर दाल बनी है तो सारी दाल एक ही, चाहे वो राजमा है चाहे चने, एक ही जगह डाल देनी, ऐसी सब्जियां और चपातियां बना के ले जानी, तो वही हमने मिल बांट के खा लेनी। तो वो इकट्ठे बैठते थे, पता ही नहीं चलता था लंगर प्रसाद कहाँ खत्म हो गया। तो वही हुआ, अंकल जैसे साढ़े के तीन बजे नीचे आए तो लंगर प्रसाद खत्म हो गया हुआ था। और आंटी हमारे इतने वो थे ना कि आंटी को सब पता होता था कि कहाँ सेवा हो रही है, किस किस ने लंगर प्रसाद, वो गुरु जी की वो भी देना है आंटी को, सिंगला आंटी को। तो अंकल नीचे आए ना तो कहते आंटी लंगर, धीरे से कहते आंटी लंगर, आंटी कहते लंगर तो अंकल खत्म हो गया, पर मैं ना कोई नहीं उन्होंने भेजा बहादुर नूं, कुछ भी मिल जाएगा ना, चाहे समोसा प्रसाद मिल जाए, वो मिल जाए, ब्रेड पकौड़ा मिल जाए, तो लेके आंदा वा, तुसी थोड़ा वेट कर लो। अंकल कहते हाँ अभी अभी कन्वर्सेशन चल रही है, तो साथ ही सिंगला आंटी का फोन बजा, तो कहते हाँ जी गुरुजी। अब अंकल पास खड़े हैं, पूरी कन्वर्सेशन समझ आ रही है। कहते लंगर हाँ जी हो गई सेवा, किद्दां चल, गुरु जी नूं पता सारा हुंदा, पर गुरु जी पूरी वो सब कुछ पूछते थे, किद्दां सेवा चल रही है, किन्नी कु संगत आई है, लंगर प्रसादा की करदे हो, लंगर हो गया सब दा। तो आंटी सारी बात कर रही है, कहते हाँ जी गुरु जी लंगर हो गया। कहते नहीं, जेह्ड़े दो अंकल उप्परों आए हैं उन्होंने लंगर, देखो वो एम्पायर स्टेट में बैठे हैं गुरु जी, सेवा बड़े मंदिर में हो रही है। और कहते हाँ जी गुरु जी मैं बहादुर नूं भेजेआ। कहते नहीं नहीं छੱਡ बहादुर नूं, तो किचन च जा। अगर पुरानी संगत को पता होगा कि जहाँ लंगर प्रसाद बनता था वहां से बाहर से भी निकलना मुन- मना था, आप बाहर से भी नहीं निकल सकते थे, वो डीजे अंकल बैठे होते थे, निकलने नहीं देते थे। वो कहते थे वहीं से आप मत्था टेको और वापस चले जाओ, परिक्रमा नहीं करने देते थे आपको। तो कहते वहां जाओ, दाल में ज्यादा सा घी ब- डलवा के और दस पंद्रह फुलके लेके उन दोनों अंकलों को दो। मतलब इतना ध्यान गुरुजी संगत का, इतना ध्यान, इतना, ये छोटी छोटी बातें हैं। तो जब से हमारे ऊपर जो बड़ी बड़ी प्रॉब्लम्स आती हैं तो कैसे गुरुजी उसमें से हमें निकाल लेते हैं, ये गुरुजी ही जानते हैं। तो हमारे जो जर्नी गुरुजी के साथ चल रही है, मैं कहती हूँ सब हम उन पे छोड़ दें तो अच्छा है।
गुरु महाराज अपने आप ही कहते, गुरु जी कहते ना अपने जीवन ਦਾ ਘੋੜਾ ਮੈਨੂੰ ਦੇ ਦਿਓ, ਮੈਂ ਸਿੱਧਾ ਹੰਕਾਂਗਾ। ਤੇ ਜਿੰਨਾ ਅਸੀਂ ਗੁਰੂ ਜੀ ਨਾਲ ਜੁੜਦੇ ਜਾਵਾਂਗੇ, ਜਿੰਨਾ ਅਸੀਂ ਗੁਰੂ ਜੀ ਨਾਲ ਅਟੈਚ ਹੁੰਦੇ ਜਾਵਾਂਗੇ, ਗੁਰੂ ਜੀ ਆਉਣ ਵਾਲੀਆਂ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਦਾ ਸੋਲੂਸ਼ਨ ਆਪਣੇ ਆਪ ਹੀ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਨਿਕਾਲਦੇ ਜਾਣਗੇ। 2018 में हम बच्चों के पास आए थे कनाडा में, तो मेरे को ऐसा लगा कि मेरे बेटे की ना एक आंख बाहर को आ रही है। तो मैंने इसको आके पॉइंट आउट किया, मैं कहा बेटे तुम्हारी ना एक आंख दोनों लेवल ठीक नहीं है, एक तुम्हारी आंख बाहर को आ रही है, तू चेकअप करवा। तो रात को ये इतनी जोर जोर से खुराटे भरता था जैसे कोई मशीन चल गई होती है ना वैसे। मैं कहूँ "ये इसको क्या हो गया बच्चे को, अकेला रहता था यहाँ, कनेडा वैंकूवर में है बच्चा। तो उम, इसको मैंने बोला, ये दिखाने गया फैमिली डॉक्टर को, कहता कुछ नहीं है, सेका कर लो कपड़े का, पर बच्चों को वो टाइम मिलता नहीं जॉब में कुछ करने का कराने का। वो इसके बाद ये मार्च में इंडिया आया तो इसकी आंख और बाहर को थी। मैं फिर फिर बोला, मैं कहा बेटे तेरी आंख मेरे को ना पहले से भी ज्यादा बाहर लग रही है एक तरफ से। तो कहता मम्मी दिखा तो दिया, बार बार आप मुझे ना आंख आंख करके ना मुझे वो कर देते हो। मैं कहा बेटे जब मुझे दिख रहा है तो मैं कहूंगी, मैं कहा तुम रोज देखते हो ना मिरर में नहीं पता चलता, हम कभी कभी देखते हैं तो हमें पता चलता है। फिर 19 को हम जब आए यहाँ पर तो इसने अपना घर शिफ्ट किया था। शिफ्ट करने के बाद आपको यहाँ पर यह कि अपना फैमिली डॉक्टर भी लेना पड़ता है उसी एरिया में जहाँ आप शिफ्ट होते हो। इसने सोचा कि मैंने डॉक्टर को तो करना ही है अरेंज अपना, तो मैं चलो आंख ही दिखा देता हूँ और कोई प्रॉब्लम तो है नहीं। जैसे इसने बोला कि आंख दिखा देता, वो तो इसके पीछे पड़ गया डॉक्टर। कहता आप इसको सीरियस क्यों नहीं ले रहे, कब से हो रहा है? कहता साल डेढ़ साल हो गया। उसने बहुत डांट लगाई इसको, कहता इसका आज ही स्कैन करवाओ। तो हमने आना था तो इसने छुट्टी करी थी, हमें पिकअप करना था इसने हमें उससे एयरपोर्ट से। तो उसी दिन इसका टेस्ट हुआ जो उसने लिख के दिया डॉक्टर का। तो हमें वापस लाता लाता कहता है कि मम्मा मैंने ना आज टेस्ट करवाया है। कहते मैंने कहा फिर आपने आके फिर कहना आंख आंख, तो कहते मैंने डॉक्टर करना था तो आज मेरा, मैं कहा चल बेटे बहुत अच्छा हो गया, जो होगा उसका इलाज हो जाएगा, ट्रीटमेंट चल हो जाएगी उसकी। तो उसके बाद अ, हम उतने दिन यहाँ आराम से रहे जब तक उसकी रिपोर्ट नहीं आई। यहाँ पर रिपोर्ट भी आपके पास नहीं आती, वो आपके फैमिली डॉक्टर के पास ही जाती है और वही फिर आपको कॉल करके डिस्कस करता है जो भी प्रॉब्लम होती है। तो इसका डॉक्टर छुट्टी पे चला गया एक हफ्ते की, वो अब्रोड चला गया था कहीं घूमने। जैसे आया उसने कॉल करी, वो पंगा पड़ गया। वो तो कहते हैं आपकी आंख में सिस्ट है और वो जब कैंसरस भी हो सकती है। तो हमारी तो पैरों के नीचे से जमीन ही चली गई कि ये क्या हो गया बच्चे का। और हो, उसने ये भी कहा था कि इसकी आई साइट की भी हम गारंटी नहीं दे सकते, अगर निकालते हैं तो दूसरी दूसरी आंख पे भी उसका इफेक्ट आ जाएगा।
तो मैं बोलूं अंकल ये दोनों आपस में डिस्कस करें बेटा और बाप, मैं पूछूं क्या हुआ, मेरे हाथ में रिपोर्ट पकड़ा दें, और मुझे समझना है क्योंकि डॉक्टर के पास यही दोनों जाते थे। मैं घर से पूछूं तो मुझे रिपोर्ट पकड़ा दे, ये पढ़ ले, और पढ़ के मुझे तो कुछ समझना है, उसमें सिस्ट लिखा हुआ बस वही आए। आपस में ये बड़े बड़े वरिड रहे, मैं फिर जाए डॉक्टर के पास, फिर जाए। अब मेरे को उन्होंने पूरी जानकारी नहीं दी। मैं तो फिर वही है, हमारे पास तो एक ही इलाज है गुरुजी। मैं गुरुजी से प्रे करूं, मैं क्या गुरुजी जब यहाँ आया था बेटा फोर्टीन में, तो मैंने तो यही सोचा था कि गुरुजी पेरेंट्स साथ में जाते हैं, तो मैंने तो आपके हवाले करके भेजा था बच्चा, अब आप देखो क्या करना है क्या नहीं करना। चलो हमारे सामने एक वो जो डॉक्टर मिली, कोई अकबर ही था नाम था उसका, वो इंडियन नहीं थी, लेकिन वो छोटी सी थी, ज्यादा बड़ी एज की भी नहीं थी। तो जैसे उसके पास रिपोर्ट गई तो उसने इसको क्या किया, हक किया। ये गुरुजी करवाते हैं सब, कोई डॉक्टर यहाँ पर आपको हक करने वाला नहीं है विदेश में। तो कहती है कि you are my younger brother, don't worry, मैं जो बेस्ट होएगा ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਕਰਾਂਗੀ। उसके बाद उसने इतनी एफर्ट्स लगाई, इधर एम बेल उधर बेल, क्योंकि हमने बोला कि हमने यहाँ पर छह महीने हैं फिर हमने चले जाना है, इसी बिटवीन इसका दी बेस्ट जो हो सकता है आप प्लीज करवा दो। पता नहीं गुरुजी ने क्या उसके मन में डाला, यहाँ तो डेटें नहीं मिलती आपको, जब तक इमरजेंसी ना हो आपको कोई डेट नहीं मिलती डॉक्टर से। तो उसने सब जगह ईमेल भेज के सर्जन का, यहाँ पर बहुत बड़ा एक हॉस्पिटल है, वहाँ के सर्जन को उसने रिक्वेस्ट करी कि बहुत छोटा बच्चा है तो आप उसकी सर्जरी के लिए आप उसको अपने अंडर ले लो, सबको देख लो। उसके बाद उसके बाद चलता रहा ये सारा सिलसिला हमारा, बस चक्कर वही होता था, एक डॉक्टर पे गए दूसरे पे गए, चलो फिर, और दिमाग में परेशानी और कि पता नहीं क्या हो जाना क्या नहीं हो जाना। पर उसने डेट दे दी हमें अपनी ना, उसकी जैसे भी था, उसने किसी की प्रायोरिटी नहीं थी उसको छोड़ के प्रायोरिटी में इसको डाल दिया और डेट मिल गई हमें हमारे जाने से पहले पहले। जिस दिन हमें डेट मिलती है उस दिन इंडिया से फोन आता है मेरी फ्रेंड का, हमारे पास ना गुरुजी, हम एक बढ़िया सा स्वरूप है गुरुजी का, तो उसकी हम उसको हम ना ऐसे सोचते हैं कि इसको पहले नहीं छोड़ना। तो वो मैंने स्वरूप अपनी फ्रेंड को दे दिया था, मैं कहा जब तक हम नहीं रहेंगे ना तो इसके इसको ना गुरुजी को क्लीन वगैरह आप कर दिया करो। तो उसका मुझे सुबह सुबह फोन आता है, कहता है अरे आपके गुरुजी को कुछ हो गया। मैं क्या क्या हो गया गुरुजी को? कहते उस उनके स्वरूप में से ना गुरुजी की एक आँख बाहर आ रही है बार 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 बार। अब देखो उसको हमने कुछ नहीं बताया हुआ और उसका हमें फोन आ रहा है, वो मुझे बता रही है घबरा के, और मैं कह रही हूँ thank you गुरुजी कि आपने अपना अपने ऊपर ये सारा कष्ट ले लिया। अब मुझे क्या तसल्ली होगी क्या बच्चा ठीक हो जाएगा मेरा, क्योंकि वो जो कष्ट था वो गुरुजी ने आपको दिखा दिया। तो वो कहती है आप तो बड़े रिलैक्स होके बोलिए गुरुजी को कुछ, मैं कहा गुरु को कुछ नहीं हो रहा, गुरुजी मेरे बेटे को ठीक कर रहे हैं। फिर मैं कहा बाद में बात करूंगी आपसे, जब कहते हैं ना सत्संग पूरा ना हो जाए तो बताना नहीं चाहिए। तो उसके बाद उसने इसका भी बड़ा क्लोजली कोई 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 टेस्ट था वो करवाया, जिसमें ये आया कि इसमें ना वो फंगस फंस गई है और कुछ गुरुजी ने चेंज किया, मतलब कि वो उसका टेस्ट की रिपोर्ट्स गुरुजी ने बदल दी। वो कहता है इसका ऑपरेशन करने की जरूरत नहीं है, इसका नाक के थ्रू हम प्रोसेसिंग करेंगे और वो फंगस निकाल देंगे इसकी। तो बस वो देखो गुरु महाराज कहाँ से कहाँ हमारा इतने पहाड़ जैसे कष्ट छोटे छोटे में काट देते हैं। तो वो उसके दो तीन प्रोसेसिंग की उन्होंने, छोटी पहले फिर एक बड़ी की। मालिक की कृपा से बच्चा अब ठीक है, कृपा है उनकी, बस उनका शुक्राना कहते हैं ना, शुक्राना वर्ड ही हमारे लिए छोटा पड़ जाता है कि गुरु जी के लिए जो वो करते हैं, हम तो उनके लिए कुछ भी नहीं कर सकते। बस यही है कि गुरु जी जैसा चाहते हैं हम वैसे बन जाएं गुरु जी, यही बड़ी बात है। तो संगत जी इसी के साथ मैं अपने भाषा को विराम देती हूँ। जय गुरु जी महाराज, जय गुरु जी।
जय गुरु जी। Shukrana Aunty, क्या क्या नहीं सुना हमने। आ, हमने आ, मधुरता सुन ली, सरलता सुन ली, प्रेम सुन लिया, भक्ति सुन ली, और वो सब चीजें जो हम गुरुजी में देखा करते थे, कहीं ना कहीं जो संगत उनसे बहुत ज्यादा जुड़ी रही है या अब भी जुड़ रही है, वो सब गुण कुछ कुछ हिस्से में उनके आते जा रहे हैं। और आपने बताया कि ये एक नया अनुभव होता है जो भी गुरुजी से जुड़ता है कि डर के भक्ति नहीं करनी है, प्रेम करके भक्ति करनी है। तो एक बार ऐसा विचार मुझे आया था, तो एक नई संगत के साथ कुछ इंटरेक्शन हुआ, तो उस पे मेरे कुछ शब्द सूझे कि कई लोग पूछते हैं हमसे ये कैसी भक्ति है जिसमें संगत रोज डट के खाती है, ना कभी फाके ही करती है, ना कभी तीर्थ को जाती है, ना किसी नदी का स्नान कोई, ना कभी परिक्रमा लगाती है, ना वेदों का पाठ होता है, ना हवन पूजा कराई जाती है, ना ज्योतिष ना उपाय है कोई, ना ग्रह शांति कराई जाती है। उन्हें देने को तो जवाब है सौ, पर जो जानते नहीं गुरु जी को उन्हें कैसे ये बात हम समझाएं। यहाँ सब जाहिर है और है राज भी, यहाँ सब जाहिर है और है राज भी, रूह से सुने तो वो समझ पाए, सवाल जवाब का है मसला नहीं, मानने लगे तो सुकून से जी जाएं, मानने लगे तो सुकून से जी जाएं। तो जो गुरुजी से मान के मिलता है और मांगने के चक्कर में ज्यादा नहीं पड़ता, जुड़ जाता है, तो उसका जीवन भी सुकून है। और हमें विश्वास है कि जीवन के बाद भी उसे मोक्ष प्राप्ति होगी, उसे अखंड शांति मिलेगी। तो धन्यवाद आपका बहुत बहुत, आपका सत्संग सुन के हम भी धन्य हुए। ओवर टू वासन
नहीं अंकल, हम भी धन्य होते हैं गुरु जी के साथ, वो टाइम सारा हमारा पूरा वो हो जाता है।
जी।
बस वही ना, गुरु जी को हमें तो अंकल पता ही नहीं आगे क्या होना है, उनको सब पता है, तो वो चला रहे हैं गाड़ी बस। जय गुरु महाराज, जय गुरु जी।
ओवर टू वासन अंकल।
जय गुरु जी। रेनू आंटी, बहुत प्यारा संगीत शेयरिंग किया आपने रेनू आंटी, बहुत अच्छा लगा।
जय गुरु जी अंकल, जय जय गुरु महाराज अंकल।
बस शिव अ, आपने बताया कि शिव अंकल बिजी हो गए थे इसलिए।
हाँ जी, कहीं जाना पड़ गया उनको अंकल को, तो मैंने एक तो सत्संग कर दिया उनके।
जी। चलो अभी अ, आपके आने के बाद, कनाडा से आने के बाद फिर गुड़गांव आपको दर्शन करने आते हैं आंटी।
ठीक है जी, ठीक है अंकल, जरूर जी, जरूर अंकल, मोस्ट Welcome.
जय गुरु।
<laughs> ठीक है जी, जय गुरु महाराज uncle ji.
Thanks a lot Akash Sethi uncle, आपकी जो ये कविता थी, कविता इसमें काफी संदेश दे गई है आपकी कविता।
जी। जो
अक्सर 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 आपकी शेर शायरी तो हम लोग पढ़ते रहते हैं आपके ब्लॉग।
हम्म हम्म।
बाकी अ, ये जो डिवाइन आपने कविता सुनाई है, वेरी मोटिवेशनल, इंस्पिरेशनल।
प्रेरणा मिलती रहती है, निकलता रहता है, otherwise I don't write much.
जी। हाँ जी अंकल,
जी।
Thanks a lot. अब हम सब गुरु जी महाराज से आगे।